पिछली बार ट्रांस्फॉर्मर्स प्राइम में तुम यहां क्यों आए हो साथ मिलकर काम करना है इसलिए एक टीक ओग टेकनोलजी नहीं है बायालजी है हमारे पास दो और कॉडिनेट्स है जिनकी जानकारी और रायन पैक्स ने जाने से पहले दी थी देखते हैं दो जगाओं से हमारे हाथ कौन सी नयाब चीजे लगने वाल ही है तुम्हारी सोच को क्या जंग लग गया है तुम जानते थे कि वहां दुश्मन का पीछा करना पड़ सकता है और बंबल भी कार नहीं बन सकता उसमें कारुधार ली थी तुम पहले ही अपना वाइस बॉक्स और ठीकॉक खो चुके हो उससे दिल नहीं भरा जो स्पार्ग भी खोना चाहते हो ऐसा मत क्यों बंबल भी तुम बेकार नहीं हो देखो मुझे भी बंबल भी की चंता है लेकिन डिसेप्टिकॉन के हाथ आयकॉन का एक नया हथियार लग गया है जो खतरनाक हो सकता है बीते वक्त की तारीफ करने से या दोश देने से वो बदलेगा नहीं कोशिश करो के आइंदा कोई भी बेवज़े खत्रा ना मोल ले बंबल भी तुम बेश से बाहर नहीं जाओगे जब तक कि तुम्हारा खोया हुआ ठीकॉक मिल नहीं जाता बंबल भी का परिशान होना जायज है लेकिन तुम और मैं जानते हैं कि उसे पूरी तरह ठीक करने का एक रास्ता है एक ट्रांस्प्लांट लेकिन उसके लिए एक डोनर भी चाहिए कहीं और ढोनने की जरूरत नहीं है डोनर तुम्हारे सामने है कि जरूर। तुम्हारा दिल काफी बड़ा है लेकिन इस समाधान से हम एक आटोबॉट को ठीक करके दूसरे को अपाहिज बना देंगे मैं टी कॉग उतना इस्तेमाल नहीं करता जितना बंबल भी करता है ट्रांस्फॉर्म होने की काबलियत मेरे किसी भी काम की नहीं मैं हर रोज यहीं बेस में रहता हूँ जहां मेरी सोच और मेरे हाथ ज़्यादा एहमियत रखते हैं मेरे हथियार और वील्स नहीं हमारी टीम एक और योद्धा को खोने का नुकसान नहीं झेल सकती तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है लेकिन यकीन मानू हम बंबल पी का टीकॉग वापस ले आएंगे आप्टिमस मेक दरिंदे हैं हो सकता है कि वो अब तक उसे पूरी तरह खराब कर चुके हो या ऐसी हालत हो कि मरमत ही नहोबाए राचिट तुम जो कर सकते थे तुमने किया प्लीज ये मत समझना कि मैं उसका वोइस बॉक्स में ही बचा पाया इसलिए उसकी भरपाई कर रहा हूँ मैं मैं वही करना चाहता हूँ जो सही हो बंबल पी के लिए हमारी ठीम के लिए तुमने तो कमाल कर दिया नॉक आउट जानकर खुशी हुई लॉर्ड मेगाट्रोन लेकिन ये करता क्या है जान गए क्या करता है मुझे लगा मेरी खुशी खत्म होने वाली है यहीं वो जगा है हाँ खजाना कैसा लगा साइलस मैं मेगाट्रोन को इंसानों से हाथ मिलाने की सलाह देता था देखो ना ओटो पार्ट्स कई बार उनहीं की वजह से एक कदम आगे रहते हैं पर वो खुद को बहुत बड़ा चाल बास समझते हैं पर असल में मेगाट्रोन तुम इंसानों के छोटे दिमाग से भी छोटी सोच रखते हैं बहुती छोटी सोच मैं तो बस साइस की साइस की बात कर रहा था क्या तुम कभी चुप नहीं रहते क्या मैंने तुम्हें कभी बताया कि मैंने खुद एक आटोपॉट को मारा था ये है पूरी तरह से शुद एना जान जिसे हम ले जाएंगे और इस्तुमाल करेंगे मान स्पेशियों से बने मेरी दोस्त जिससे हम थाकतवर बन जाएंगे जाहिर सी बात है कि दूसरा पेशेंट मैं हूँगा इसलिए मैं सर्जरी नहीं कर सकता इसलिए तुम मेंसे किसी को ये काम करना पड़ेगा तुम सिर्फ तोड़ फोड़ ही कर सकते हो आरसी ऑप्टिमिस के हाथ ज्यादा स्थिर हैं स्थिर और ज्यादा बड़े भी जिनसे उसे काम करने में दिक्कत होगी आरसी तुम ये कर सकती हो तुमसे ज्यादा हमेद वाली कोई नहीं सिर्फ मैदाने जंग में और अपरेटिंग थेटर में नहीं एक ही बात है सिर्फ अगर चुरी तुम्हारे हाथ में हो तुम पर नहीं क्या इसका मतलब अपसे बंबल भी अम्बूलेंस में ट्रांसफॉर्म हुआ करेगा या चिच्च्रा हो जाएगा यह तो बहुत बुरी बात है तो मेरा शुक्रियादा काम पूरा होने के बात करना है चलो बंबल भी तुम्हारी बारी है क्या हो रहा है राचिट चल बसा बिल्कुल नहीं एक और आएकॉन का रेडियो डिवाइस उसका सिगनल मिलने का मतलब है जिससे पिकॉंस ने फिर से किसी हथियार को जमीन से निका रहा है आटो बाट्स चलने के लिए तयार हो जाओ येस हमारे पेशन्स को छोड़ कर राचिट पर बेहोशी का असर कम कर दो प्राइम एक जबर्दस खबर है प्राइम का है देखो उससे कहना मुझे सैटलाइट से कुछ तस्वीरें मिली है जिन से हमें मेक के सही ठिकाने का पता चल गया है क्या मुसिबत है वहाँ पर कोई है जो सिर्फ टू टू में बात नहीं करता हो मैं समझाता हूँ क्या फ्यूज और के वोइस बॉक्स की मरम्मत करनी है अब ये फ्यूज और कौन है वहाँ पर हो क्या राए बेंटोर से पूछ लो मैंने उस टैंक की वो हालत कर दी की दीन का डिबबा बन गया लेकिन बी ऑप्टिमिस ने तुम्हें बेस पर रहने को कहा था कोडिनेट्स भेज दीजी एटिंट फावलर हम उन्हें ऑप्टिमिस तक पहुचा देंगे यह क्या बात होई मेगा ट्रॉन ने हमसे इतनी मेहनत करवाई वो भी सिर्फ एक और हथोड़ा हासल करने के लिए वो हथोड़ा तेरा असली प्राइम्स की एक पवित्र निशानी है सच में? लेकिन डिसेप्टिकॉन के बनाए हथियार जितना खतरनाक नहीं होगा न लगता है कि खतरे को टालने के लिए हासल किये डिसेप्टिकॉन के हथियारों के साथ आइकॉन की तिजोरी में पड़ी हर एक एहम चीज को अलग अलग दुनिया में छुपा दिया गया था और ये वाला तो सबसे ज्यादा एहमियत रखता है इसे सोलस प्राइम का फॉर्ज कहते है इसमें बसी रहस्यमई शक्तियां किसी भी चीज को मेकानिजम बना सकती है आपका मतलब इसकी मदद से हम जैसा चाहें वैसा हथियार बना सकते है या मुम्किन है कि बंबल बी के लिए एक नया टी कॉग बना पाए एनर्जॉन को डालो काम कर रहा है एनर्जॉन इस से हमारी बनाएं फॉर्ज सब पर भारी फड़ेगी तुम्हारी बनाएं फॉर्ज देखा जाए तो कुछ ही देर में हम एक चमतकार होता देखेंगे ठीकों के बीना ये निहत्ता है अब उठाओ इसे चलो अब उठाओ इसे आटो बाट्स मारना तो दूर तुम मुझे चूबी नहीं पाओगे बाट्स के बाट्स के बाट्स के बाट्स पव्ट हाथ आया पर काम ना आया हमारा ठिकाना और आविश्कार दोनों खत्रे में है घुस पैठ्षे को मार दो ट्री को को लेकर मुझे पहाड़ी पर मिलो मैं तुम्हारा भाड़ी का टट्टू नहीं हूँ मैं एक कमांडर हूँ एक कदम भी आगे पड़ाया तो समझ लो तुम्हारा कीमती पूर्जा गया राचिट कैसा लग रहा है बहुत अच्छार असल में ऐसा लग रहा है जैसे कुछ हुआ ही नहीं प्राइम क्या बात है एजेंट फाउलर क्या प्राइम कोडिनेट्स तक पहुंच गया कोडिनेट्स मैं के ठीकाने का मैंने आदे घंटे पहले भेजे थे फिक्रमत कीजिए एजेंट फाउलर कोई उनसे नबटने गया है आप्टिमस को कुछ रिसेप्टिकॉंस को रोकनी जाना पड़ा तो उनके बज़े बंबल भी चला गया क्या बंबल भी क्यों चला गया स्वचुरी के बाद हालत मासुक होती है वो अलग बात है वरना क्या करोगे शूट करोगे अफसूस ट्रांसफॉर्म ना होने से बड़ा और कोई दुख नहीं है अब कभी भी तेरी जरफतार का मजा नहीं ले पाओगे एक आटो बाट होते हुए हारना तो उससे भी ज्यादा शर्म की बात है उसे तो उरादिया अब में अब बात है बीर ताहूँ में अब आती कोग? हाँ वो बतकिस्मती से वो खमासान लड़ाई के दारान बरबाद हो गया लेकिन फिक्र करने की कोई बात नहीं है सभी आटो बार्स में टी कॉक्स हैं हम जल्दी तुम्हारे लिए एक और ढून निकालेंगे जल्द ही नहीं वो मुझे चाहिए अब ही वक्त की करवट किसी पर भी भारी पर सकती है कल हीरो में दम था और आज विलन ज्यादा दमदार है मेरा वाला ज्यादा बड़ा है धुखछघ्छ थोफड़ा पर दियुखछ़गान चाहिए पल्कन 통 प्राइम्स की निशानी वो भी अर्थ पर डिसेप्टेकॉन के इतने काम आने के लिए मैं शुक्रियादा करता हूँ ओराइन पैक्स का मैं ठीक हूँ आप्टिमस एजेंट वालर को किसी तरह में के ठीकाने का पता चल गया है बंबल भी वहां पहुंच चुका है यह क्या अर्टोबोट्स मेरा टीकोग राचिट ब्रिज को दुबारा शुरू करो और सर्जरी के तयारी करो मेरी वज़ा से फॉज मेगाट्रोन के हाथ लग गया अगर वो हमारे हाथ लग गया होता तो बेशक हमारे बहुत काम आता लेकिन मुझे यकीन है कि वो मेगाट्रोन के भी कुछ काम नहीं आएगा देखने से तो ये कोई बड़ा धमाका करने वाला हत्यार नहीं लगता मेरा शक सही था इसे काम करने के लिए प्राइम्स की ताकत चाहिए ये फोर्ज हमारे लिए एक बेकार आउजार है इसके बावजूद हमें इसे हर हाल में प्राइम्स की पहुंच से दूर रखना होगा जो कर सकता था वो मैंने किया हमारे जावास को तुम ही ठेक कर सकते थे मेरे दोस्त तो प्लान में बदलाव कब आया? राचट ने अपना कॉग डोनेट क्यों नहीं किया? बंबल भी को यह मंजूर नहीं था बंबल भी आराम से तबियत सुधरने में वक्त लगता है कौक की हालत बहुत खराब थे क्यों नहीं? बस चलो आराम से बंबल भी और ज़रूरत से जादा तेज मत चलाना बी के टी कोग को देखकर लगा था कि वो कबार बन चुका है पता नहीं डॉक्टर ने उसे कैसे ठीक कर दिया राचत ने आज सिर्फ उसे ही ठीक नहीं किया प्राइम तुम सब दबाही रोकने के लिए हो या मचाने के लिए तुमने वादा किया था कि कोई भारी नुकसन होने नहीं दोगे मैं माफी चाहता हूँ एजेंट फावला लेकिन हम सब यहीं पर मौजूद हैं तुम देख सकते हो फिर ये बताओ कि यहां से करीब 35 किलोमेटर दूर उमाह के पास दो बड़े ओड़ोबोर्स लड़ते हुए नुकसान क्यों कर रहे हैं शायद डिसेप्टिकॉन्स हो आजकल डिसेप्टिकॉन्स आपस में लड़ने लगे हैं शायद वो भी मेगट्रॉन से तंग आ चुके हैं अभी दिखाता हूँ उन्होंने क्या गुल खेला हैं ये देखो मैं ये नहीं मान सकता कि स्काइकुएक वापस आ गया है तुमने और आप्टिमस ने उसे दफन कर दिया था लेकिन स्टास्क्रीम ने उसे फिर से जिन्दा करके टेरकॉन बनानी की कोशिश की थी तो अब सवाल ये है कि उसके साथ लड़ कौन रहा है यकीन नहीं होता ये तो हम में सही कोई एक है वील जाक? जाक लोट आया मुझे किसी के लोटने आ जाने से कोई वास्ता नहीं किसी भी तरह उनको रोको इस से पहले की ये हादसा सुर्ख्यां बन जाए किसी भी तरह उनको रहा है तुम अब बच नहीं पाओगे दिसब्टिकॉन मैं स्पेशल एजन फाउदर हूँ और तुम वोव मुझ पर क्यों भड़क रहे हो मैं तुम्हारी तरफ हूँ मुझे बतात हम मेरे दोस्त जरूर आएंगे यदलेदान है यद के बतात हूँ जाके इससे काम बन जाएगा इससे मेरी कॉपी की भाग कहा रहे हो वील जाके नहीं ड्रेड विंग ने इस जगा बॉम लगाए थे ड्रेड विंग ने? उस जगा को उसके बॉम ने नहीं तुमने उड़ाया उसे गैस स्टेशन कहते हैं एक तरह का इन जान डेपो एक चिंगारी भी उसे ब्लास्ट कर सकती है उस कौन को मुझे रोकना है? वेल जाक तुम अपनी मन मानी नहीं कर सकते जब तक हम इस दुनिया में हैं तुम वही करोगे जो हम सब के लिए सही है जरा प्यार से मेरा हाथ तोड़ोगे क्या? हिलना बंद करोगे तो नहीं तूटेगा देखिए कमांडर उस नुकसान के लिए मैं माफी चाहता हूँ आइंदा ऐसा नहीं होगा लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि मैं ड्रेडविंग का पीछा सेक्ड़ों सालों से कर रहा हूँ मुझे लगा था तुम गैलक्सी में घूमते हुए बजे हुए आटो बोट्स डून रहे थे हाँ और वहां मुझे एक रेकर मिला था कौन? सी स्प्रे तो कैसा है अपना पुराना दोस्ट? बिल्कुल ठीक नहीं है उसकी धच्चियां उड़ चुकी है क्या? नहीं! ड्रेडविंग मेरी शिप जैक हैमर को सी स्प्रे का सिग्नल कई सालों पहले डैरन से मिला था मैंने उसे कॉन्टाक करके ट्रामटाउन सिस्टम में मिलने का फैसला किया लेकिन शायद ड्रेडविंग ने हमारा ट्रांस्मिशन सुन लिया इसलिए वो सी स्प्रे तक पहले पहाँच गया वो बॉम हम दोनों के लिए लगाया गया था पर मेरी किस्मत अच्छी थी कि जैक हैमर उस धमाके को सैप आया मुझे ड्रेडविंग का सुराग मिला और कई सोलर सिस्टम्स दलाशने के बाद वो आखिरकार मुझे मिली गया उसका पीछा करते करते मैं यहां तक पहाँच गया अजीब इत्तिफाक है ना मैं ड्रेडविंग को जानता हूं वो शिकारी आर्मारा का कैप्टन था और अपने जुडवा भाई स्काइक्वेक के तरहा ही वो ड्रेडविंग का वफादार भी था बेशक ड्रेडविंग पृत्वी पर अपने असली मालिक मेगा ट्रॉन की सेवा करने आया होगा चाहे किसी के लिए भी आया हो मैं उसे छोड़ूँगा नहीं वेल जाक इस प्लानिट पर करोडों लोग रहती हैं डिसेप्टिकॉन पर हमला करने से पहले उसके असर को एक टीम की तरहा नापना होगा ताकि इनसानी आबादी को कोई नुकसान ना पहुँचे तो मैं क्या करूँ हाथ पर हाथ धरे बैठा रहूं तुम खुद को समझते क्या हो तुम्हारी वज़ा से आज हमारा रास खुल जाता कैसा रास हम बेज बदल कर बाहर जाते हैं तुम्हें भी बाहर जाने के लिए और्थ की वेकल में बदल ना होगा जिस स्पेश्शिप को तुमने यहां गिराया वो अर्थ की नहीं थी पता है मुझे उसे वहां से आटाने में कितनी तकलिफ उठानी पड़ी तुम्हें अपने इस आटोबॉट की लगाम खीचनी होगी प्राइम लगाम खीचनी होगी? कान खोल कर सुन लो मोटू जैकी देखो मैं आप्टिमिस प्राइम के लिए काम नहीं करता मैं उससे बात करता हूँ आपकी इजाज़त है? इजाज़त है इस नए आटोबॉट में कुछ ज्यादा ही अकड़ है वील जाक और बल्क हेड रेकर्स के लिए काम करते थे एक ऐसा कॉमबाट यूनिट जिस पर किसी का हुक्म नहीं चलता था जिन मिशन से सब डरते थे उन पर ये जाते थे और उन में से कई तो लोट कर भी नहीं आए लोड मेगाट्रोन आपका गुलाम हाजर है उठो ड्रेडवेंग तुम गुलाम नहीं वफादारी की मिसाल हो वफादारी मेरी रगों में दोड़ती है पर मेरा यहां आने का एक और मकसद है मैं जानना चाता हूँ कि क्या यह सच है कि मेरा भाई अब नहीं रहा तुम्हें उसके बारे में कैसे पता चला हम दोनों में एक ही स्पार्क की दो टुकडे थे हमारे पुर्जे अलग थे पर उनमें जान एक ही थी गैलक्सी के उस पार रहते हुए भी मुझे उसके दोबारा उठने और उसके स्पार्क के बुझने का एहसास हो गया था यह सच है कि आटो बॉट्स ने स्काई क्वेक को जान से मार दिया लेकिन उस वक्त मैं खुद होश में नहीं था मैं इसी वक्त कसम खाता हूँ कि इसकी कीमत हर एक आटो बॉट्स को उनके किये की कड़ी सजा मिलेगी लेकिन कब और कैसे ये मैं तुम्हें बताऊंगा लेकिन मास्टर जरूरी मुद्दों से हटने पर हमें काम्याबी तेर से मिलेगी इस बात को तुम भी समझते हो ड्रेड विंग अब तुम मेरे हुकम पर चलोगे और जैसा मैं कहूँ वैसा ही करोगे जैकी अगर इंसानों की बात ना भी हो तो भी हम योई डिसिप्टिकॉंस पर हमला नहीं कर सकते हमारी संख्या कम है रोडबस्टर, पायरो, इंपक्टर, रोटोस्टॉम, सी स्प्रे सब मिट गए यही तो मैं समझाना चाहता हूँ रेकर्स होया और टुबोर्ट्स हमारी तादाद दिन पर दिन कम हो रही है लेकिन आप्टिमस का साथ देने पर हम इस जंग को हमेशा के लिए हत्म कर सकते हैं आप्टिमस जैसे शक्स बातें बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं लेकिन मुसीबत आने पर सबसे पहले वही भागते हैं रुको रुको रुको, मैं Optimus को तुमसे बेतर जानता हूँ, मेरे लिए Ricker होना ही सब कुछ था, लेकिन बाद में सब बतल गया क्योंकि Prime ने तुम्हें सही रास्ता दिखाया, ब्ला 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 Will Jack, जानता हूँ तुम मुझे सुन सकते हो, मेरे पास एक प्रस्ताव है क्या ये ड्रेडविंग है मुझे इन कोडिनेट्स पर मिलो, अगर दम है तो तुम्हारा दम निकालनी के लिए तो मैं जरूर पहुंचूंगा जैकी, ये उसकी चाल है जानता हूँ, लेकिन आज तक ऐसी चाले मुझे रोक नहीं पाई क्या तुम साथ चलोगे? कम से कम बैक अप को तो बुलाने दो तुम जानते हो रेकर्स को बैक अप की नहीं बलकी क्लीन अप की ज़रूरत पड़ती है मुझे लगा था तुम नहीं आओगे मुझे अधूरे काम पसंद नहीं है क्यों आओगे बस यही है तुम्हारी चाल अगर तुम यहां से उड़ने की सोच रहे हो तो भूल जाओ बलखेड बलखेड का सिगनल यहां से हजारों मील दूर है और मुझे लगता है कि वील जैक उसी के साथ है क्या तुम ने उनसे कॉंटाक्ट किया? कोई जवाब नहीं मिला इतनी तेर कहां लग गई बलखेड? कहीं प्राइम के साथ रहे कर तुम भी धीले तो नहीं पड़ गए तुम मेरी बात ना मानो ये मैं समच सकता हूँ लेकिन मेरे किसी आटो बाट की जान को खत्रे में नहीं डाल सकते बुरा मत मानियागा सर बलखेड खत्रे से वाकिफ था हर रेकर होता है मुझे यकीन है कि वो यहीं कहीं होगा आप्टिमस बलखेड का सिगनल तुम्हारी जगे से आगे बढ़ गया है आप साथ चलेंगे तुम और बलखेड काफी पुराने दोस्त हो लेकिन फिर भी तुम अकेले काम करना चाहते हो रेकर्स तो कब के बिखर गए थे सर और वैसे भी अकेले काम करने में उलजने कम होती है यहां पर काफी आबादी है ज़रा ध्यान रखना फ्यूल पंप्स को चिंगारी भी उड़ा सकती है वो ज्यादा दूर नहीं है हे दोस्तों नई चाल इस बार तो तुमने मुसीबत को सीने से लगा रखा है मेरे दोस्त पीछे हट जाओ जैकी काम शुरू करते हैं क्या पहले कभी इसे टिफ्यूज किया है ट्रिगर नहीं है नकली वायर्स जूटे बटन काफी बढ़िया बॉम है प्रेडविंग कहा हो तुम अपने काम को अंजाम दे रहा हूँ लॉड मेगा ट्रॉन मैंने तुम से इंतजार करने को कहा था ना माफ कर दीजे मेरे मास्टर लेकिन मैं ऑप्टिमस प्राइम को मिटाकर आपकी नजरों में ऊचा उठना चाहता हूँ ऑप्टिमस को मिटाना इतना असान नहीं तुम से पहले भी ऐसी नाकाम कोशिश करने वालों से मैंने यही कहा था जैकी चले जाओ वरना हम दोनों को क्लीन अप की ज़रूरत पड़ेगी मेरा ध्यान मत भढ़काओ बल्क ऑप्टिमस कहा है मैंने कहा था ना जब जान पर बनाती है तो सबसे पहले जेनरल ही भागते हैं नहीं ऑप्टिमस ऐसा नहीं है यकीन मानिये मास्टर कुशी देर में मैं ऑप्टिमस के साथ दो और की धज्या उड़ाने वाला हूँ तुम्हारे महरूम जुड़वा भाई के खातिर इस बार तुम्हें इजाज़त देता हूँ लेकिन सिर्फ इस बार अगर ड्रेड विंग सही सलामत लौट पाया तो मुझे हरानी होगी ये प्राइम कहा चला गया अगर तुम स्काइक्वेक जसे ही हो तो तुम्हारे लिए भी वफादारी और इज़त से बढ़ कर कुछ नहीं होगा क्या कहना चाहते हो साफ साफ कहो बस इतना ही के मेगाट्रोन के लिए उन चीजों के कोई माइने नहीं है वो सिर्फ बरबादी और मनमानी करना जानता है लेकिन तुम सही रास्ता चुन सकते हो बॉम को डियाक्टिवेट कर दो मैं कहता हूँ चले जाओ मैंने सैंड केन पर तुम्हें अकिलिए नहीं छोड़ा था इसलिए यहां भी नहीं छोड़ूंगा देखो अगर कोई इस बॉम को डिफ्यूज कर सकता है तो वो सिर्फ ड्रेड विंग है ब्लास्टर की आवाज नस्दीक आ रही है शाहिद कमांडर माप करना जैकी तुम्हारी भलाई इसी में है कर सकता है कर दो जो कर दो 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 कर दो और बेचारी मचलिया बालकेट रुक जाओ और जाओ मेरे रास्ते से कम से कम मेरी बात तो सुन लो तुम सही थे सिर्फ ट्रेड विंग ही इसे डिफ्यूज कर सकता है और आप्टिमिस को ये बात मालूम है ड्रेड विंग बॉम टिफ्यूज करो या खुद ही उसके शिकार बन जा अपने भाई का बदला लेने के लिए मैं कुर्बान होने को तयार हूँ तो फिर हम भी अपने भाई जैसे दोस्त के लिए कुर्बान होने को तयार हैं वो भी तुम्हारे साथ हम यहां से हिलेंग नहीं हर जख हम अग्हार गजवार भेत लॉम्हार गढ़े आاع आ अओरी सिर्द्ट हर। अबू। हर। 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 हम भेते अगहार। तू झाए। मुझे लगाई था कि ब्लू या येलो वायर होगे या फिर रेड तो अब क्लीन अप के लिए किसे बोलाएं आप्टिमस प्राइम अब भी जिन्दा है और तुम भी ड्रेड विंग तुम इसे अपनी जीत ही समझना क्यूंकि स्काइड क्वेक को दूसरा मौका नहीं मिला था मुझसे मेरे भाई की बात मत कीजिए लौड मेगा ट्रोन मैं यहां सर्फ और सर्फ आपकी सेवा करने आया हूँ सर्फ आपकी सुनिए कमांडर आपके साथ काम करना मेरे लिए गर्व की बात थे शायद आपको समझने में मुझसे भूल हो गई और तुम्हें भी अपने दोस्तों की परवाह है जबके तुम उसे खुल कर दिखाने से कतराते हो वो अब मैं यहां नहीं रूख सकता मान जाओ जैकी अगर तुम चले भी गए फिर भी लौट कर यही आओगे कितना फ्यूल बरबाद होगा और एनरजान की काफी कमी है फिर भी यहां जगे की भी कमी है मैं अपनी आजादी खोनी के लिए अब तक तयार नहीं हूँ थोड़ा घुन कर देखता हूँ शायद ये प्लानेट मुझे रास आ जाए जैक हैमर काफी अच्छी शिप है लेकिन तुम्हें वेकल मोड के लिए अर्थ की कार चुननी होगी कि अब तुम्हें आजादी बड़ा है